नमस्कार, आपका स्वागत है आपके परिवार Study technique में। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों, हम लोग 100 प्रश्न पढ़ रहे थे क्या सामान्य अध्ययन के, जिसमें से हमने 4 वीडियो कंप्लीट कर लिया और और आज इसका पांचवा वीडियो आपके साथ हम डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, एक कहावत है कि निरंतर मेहनत ही सफलता की कुंजी है। अर्थात अगर आप लगातार किसी चीज़ की पढ़ाई करते रहेंगे, लगातार मेहनत करते रहेंगे तो आपको सफलता मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। चाहे आज मिलेगी या कल मिलेगी, लेकिन सफलता ज़रूर मिलेगी। तो आपको क्या करना है, निरंतर पढ़ाई करना है, रेगुलर पढ़ाई करना है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं इसका आगे वाला क्वेश्चन। देखिए 21 नंबर क्वेश्चन, क्योंकि 20 नंबर क्वेश्चन तक हमने वहाँ पर पढ़ लिया था प्रीवियस हम वाले वीडियो में। तो अब देखिए 21 नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है। 21 नंबर प्रश्न है, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है। ठीक है, फंगस मीन्स क्या होता है, फंगी जानते हैं ना, फंगस मीन्स होता है कवक। तो कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है, माइकोलॉजी, पोमोलॉजी, कार्डियोलॉजी, कॉस्मोलॉजी। ठीक है, तो अब देखिए कवकों का अध्ययन तो कहलाता है आपका माइकोलॉजी। ठीक है, ठीक है, माइकोलॉजी। ठीक है, तो अब माइकोलॉजी है, अब इसको कैसे याद रखेंगे। ठीक है, तो आप लोग जानते हैं एक दाद होता है, दाद, दाद खाज खुजली जो होता है ना, ये सब किससे होता है, कवक से होता है। आपको पता है कवक से होता है। तो अब देखिए कवक होता है, मान लीजिए कोई कवक था और आपको क्या होगा, माय, माय को लाजी, माय को मतलब मेरे को लागी, मेरे को लागी, क्या लगी, कवक लगी, मेरे को कवक लगी तो क्या होगा, दाद हो गया। याद हो जाएगा ना, कैसे याद करेंगे, माय को लाजी, माय मीन्स मेरे को, लाजी मीन्स लागी, क्या लागी, मेरे को कवक लागी, कवक से क्या होगा, दाद खाज खुजली हो जाता है कवक से। याद कर लेंगे ना, याद हो जाएगा। चलिए आगे हमारा दूसरा ऑप्शन हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं, क्या, पोमोलॉजी। तो पोमोलॉजी देखिए है, पोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है भैया, पोमोलॉजी में किया जाता है फलों का अध्ययन। फलों का अध्ययन, किसका अध्ययन दोस्तों, फलों का अध्ययन। तो फलों का अध्ययन किया जाता है हमारा पोमोलॉजी में। अब देखिए पोमोलॉजी कैसे आपके आप याद करेंगे। ठीक है, तो पोमोलॉजी समझ लीजिए आपका पी से होता है पंपकिन, पंपकिन जानते हैं ना, तो पंपकिन, अगर पंपकिन पी से हमारा पोमोलॉजी और पी से आप लोग याद कर लीजिए क्या, पंपकिन। पंपकिन क्या है, एक फल मान लीजिए, पंपकिन को मान लीजिए क्या सब्जी नहीं हो, मान लीजिए वो एक आपका क्या है, फल है, तो हमारा पोमोलॉजी से हो जाएगा पंपकिन। और पंपकिन, पंपकिन को क्या मानना है, फल। इसको दोस्तों आप लोग कहानी बनाकर याद करेंगे ना तो बहुत आसानी से याद हो जाएगा, एक, एक दूसरे को रिलेट करके।
ठीक है दोस्तों, ये याद हो गया। पोमोलॉजी क्या हो जाएगा आपका? फलों का अध्ययन। और किसी और किसी तरह से आप अच्छे से इसको रिलेट करके याद कर सकते हैं। अब देखिए कार्डियोलॉजी, तो कार्डियोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? हार्ट का। किसका अध्ययन दोस्तों? हृदय रोगों का अध्ययन जो करते हैं किसके अंतर्गत करते हैं? कार्डियोलॉजी के अंदर। और कॉस्मोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं दोस्तों? तो ये जो कॉस्मोलॉजी के अंतर्गत अध्ययन करते हैं किसका? ब्रह्मांड का। ठीक है, तो ये तो आपको याद ही होगा, कार्डियोलॉजी हृदय का, कॉस्मोलॉजी ब्रह्मांड का। तो क्लियर हो गया। माइकोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन? कवक का। पोमोलॉजी फलों का, कार्डियोलॉजी हृदय का, हृदय रोगों का अध्ययन, और कॉस्मोलॉजी पूरे ब्रह्मांड का अध्ययन जब किया जाएगा तो कॉस्मोलॉजी कहलाता है। क्लियर हो गया। चलिए आगे हम देखते हैं दूसरा 22 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? सेरीकल्चर, एपीकल्चर, विटीकल्चर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन क्या होगा बताइए। अब देखिए सिक्कों का जो अध्ययन है वो हमारा कहलाता है न्यू मी स मैं टी के, लिखा है न्यूमिस्मैटिक। क्या कहलाता है? न्यूमिस्मैटिक। तो सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूमिस्मैटिक। तो हमारा देखिए पहला वाला ऑप्शन भी नहीं है, दूसरा भी नहीं है, तीसरा भी नहीं है, चौथा हमारा सही है, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? न्यूमिस्मैटिक। ठीक है, न्यूमिस्मैटिक मीन्स क्या समझिए आप लोग जो समझिए इसको याद कैसे करेंगे देखिए। ठीक, सिक्का है, सिक्का मतलब समझ लीजिए पहले जो सिक्के चलते थे वो नंबर थे। नंबर मतलब मान लीजिए एक से लेकर के सिक्का रहता था आपका 9 तक सिक्का है, एक का है, दो का है, तीन का है, चार का है, नंबर है। तो नंबर से या कर, याद कर लेंगे हमारा न्यू न्यूमरल है, न्यूमरल में नंबर हमारा हो जाएगा क्या? सिक्का। न्यूमरल दो ही होगा, या तो नोट होगा या तो सिक्का। तो न्यूमर से हम, हम क्या, क्या याद कर लेंगे? न्यूमिस्मेटिक से याद कर लेंगे हम क्या? सिक्का। याद हो जाएगा दोस्तों। चलिए अब देखिए सेरीकल्चर। अब सेरीकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? तो सेरीकल्चर के अंतर्गत अध्ययन या उत्पादन किया जाता है दोस्तों रेशम के कीड़े का। क्या? रेशम, रेशम के कीड़े का। अब देखिए इसको लिखते हैं हम लोग थोड़ा सा क्लियर से। तो सेरीकल्चर के अंतर्गत क्या होता है? रेशम, रे स म, रेशम के कीड़े का। तो अब देखिए सेरी, सेरी का अगर उल्टा कर देंगे तो रेशा रेशा कुछ दिख रहा है और रेशा से हमारा बन जाएगा रेशम। तो सेरी को याद करेंगे कैसे? उसका उल्टा कर दीजिए, सा को, रा को यहाँ लगा दीजिए और सा को यहाँ लगा दीजिए। तो सेरी का थोड़ा सा उल्टा कर देंगे, थोड़ा सा उसको इधर उधर करेंगे तो ये बनेगा हमारा रेशा टाइप कुछ बन रहा है, रेशा, और रेशा से हो जाएगा आपका रेशम। तो सेरीकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाएगा दोस्तों? रेशम का अध्ययन। अब देखिए आगे हमारा देखिए क्या है, एपीकल्चर। एपी, इसके अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है दोस्तों? इसके अंतर्गत किया जाता है मधुमक्खी पालन। मधुमक्खी मक्खी पालन। किसका? मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है किसके अंतर्गत? एपीकल्चर के अंतर्गत। ठीक है, तो अब देखिए क्या होता है कि मधुमक्खी का क्या निकलता है, मधुमक्खी से निकलता है शहद, और शहद हमारे लिए क्या होता है, बहुत फायदेमंद होता है। तो मधुमक्खी को, शहद को क्या करना है, ए इसको ले लो और इसको पी लो, इसको लेकर के क्या करो, इसको पी लो, किसको, शहद को। ठीक है, तो वहाँ से आप लोग याद कर लेंगे, याद कर लेंगे क्या, मधुमक्खी का अध्ययन। चलिए आगे देखिए विटीकल्चर। तो विटीकल्चर के अंतर्गत किसका उत्पादन किया जाता है, तो विटीकल्चर के अंतर्गत होता है अंगूरों का उत्पादन। किसका? अंगूरों का उत्पादन। और अंगूर हमारा एक ऐसा पौधा होता है, वो किसी पेड़ पर जो है चढ़ जाता है, चढ़ कर जाकर उस पर फलता है लटक और लटकता है। तो क्या है, विटी में समझ लीजिए एक बरगद का पेड़, व्हाट मीन्स जाते हैं ना आप लोग, what, what means क्या है, बरगद का पेड़ है, और बरगद के पेड़ पर क्या चढ़ गया है, अंगूर चढ़ करके क्या कर रहा है, फल रहा है। तो इसको ऐसे आप लोग याद कर सकते हैं। तो कैसे याद करेंगे, देखिए सेरी के, सेरी को याद करेंगे रेशे से तो रेशम हो जाएगा। एपी को याद करेंगे, इसको पीना है, हमारा दवा के काम आएगा, क्या हो जाएगा, शहद हो जाएगा, मधुमक्खी हो जाएगी। और विटीकल्चर मतलब किसी पेड़ पर चढ़ रहा है क्या, वट मतलब बरगद के पेड़ पर चढ़ रहा है तो क्या हो जाएगा, अंगूर। याद हो जाएगा आप लोगों को। चलिए आगे हम देखते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, बताइए किसने किया था। एक देखिए आपका हमारा एक ट्रिक है, ये ट्रिक है ईंट, ईंट पर नाच। भैया इसको आप लोग लिख लीजिएगा, लिख लीजिएगा ईंट पर नाच। तो ई से होता है इलेक्ट्रॉन और टी से होता है थॉमसन, पा से होता होता है प्रोटॉन, रा से होता है रदरफोर्ड, ना से होता है न्यूट्रॉन और चा से होता है चैडविक। मतलब इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था, टी से हो, टा, टा को टी, टी लिख सकते हैं ना, तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था, जे जे थॉमसन ने। प्रोटॉन की खोज किसने किया था, रदरफोर्ड ने। और देखिए न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, चैडविक ने। क्लियर हो गया। तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया, जे जे थॉमसन ने। प्रोटॉन की देखिए यहाँ पर ईंट वाला हमारा हो गया, इलेक्ट्रॉन की ई से इलेक्ट्रॉन और टा, टा को हम टी लिख सकते हैं तो थॉमसन हो जाएगा, टी एच ए होता है। और पर, पर से हमारा प्रोटॉन, पा से प्रोटॉन तो प्रोटॉन का रदरफोर्ड, रदरफोर्ड प्रोटॉन के हो जाएंगे। और ना से न्यूट्रॉन, चा से चैडविक, तो न्यूट्रॉन हमारा की खोज करता कौन है, चैडविक। अब एक लास्ट बचा हेनरी बेकुरल, किसके खोज करता है, मतलब किसके खोज करता है, हेनरी बेकुरल हैं। तो हेनरी बेकुरल जो हैं वो रेडियो एक्टिविटी के खोज करता हैं। कौन, हेनरी बेकुरल। एक क्वेश्चन और बन जाता भैया, उसको भी देख लीजिए। रदरफोर्ड जो थे ना, एक चीज़ और खोजे थे, उनका नाम क्या है बताइए।
उनका नाम है उसका परमाणु का नाभिक। क्या ये, ये प्रश्न बनता है, परमाणु का नाभिक किसके द्वारा खोजा गया था? रदरफोर्ड के द्वारा। और एक प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, हमने देखा बहुत से एग्जाम में पूछा गया है कि भैया डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था। बड़ा इंपॉर्टेंट है। डा देखिए यहाँ से रिलेट नहीं कर रहा था, फिर भी हमने यहाँ पर ला के रख दिया डायनामाइट। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो डायनामाइट का आविष्कार, आविष्कार किए थे हमारे अल्फ्रेड नोबेल। कौन? अल्फ्रेड नोबेल, ठीक है। तो ये है। और एक क्वेश्चन और आता है कि भैया डायनामाइट का आविष्कार हो गया, पूछता है कि और अगर हम देखें तो आगे पूछता है कि टीवी का आविष्कार किसने किया था। टीवी, टीवी के आविष्कार के बारे में पूछता है। तो टीवी का आविष्कार या टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो जे एल बेयर्ड ने किया था। और एक आध दो क्वेश्चन और, जैसे जानते हैं आप लोग, भाप इंजन बहुत ही, ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भाप इंजन जेम्स वाट हो जाएंगे। और बताइए रेडियो का जो है आविष्कार किसने किया था? तो मार्कोनी। और दोस्तों एक और है बैरोमीटर। बैरोमीटर का आविष्कार बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो इसका आविष्कार किए थे टोरिसेली, नाम उनका है बड़ा खतरनाक, इनका नाम है टोरिसेली, ठीक है। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट रहे जो आविष्कारक, इनका नाम आपको पता होना चाहिए। वैसे तो आविष्कारक बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कुछ हमने बता दिया आपको यहाँ तक, इसको तो ज़रूर आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है भैया? तो दूध की शुद्धता नापी जाती है लैक्टोमीटर से, ठीक है। अब कैसे याद करेंगे दूध की शुद्धता कैसे नापी जाती है लैक्टोमीटर से? मान लीजिए आपको एग्जाम में गया भूल, तो याद करने का तरीका क्या होगा भैया बताइए, कैसे याद करेंगे? तो लैक्टो, लैक्टो, लैक्टो से बना हमारा लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, ठीक है, लैक्टिक अम्ल, ठीक है। लैक्टो से क्या बना है? लैक्टिक अम्ल। और लैक्टिक अम्ल होता है खट्टा, और दूध का जब दही बन जाता है तो कैसा हो जाता है? खट्टा। तो कभी भी अगर लैक्टो आएगा तो आप लोग क्या दिमाग में बैठाइएगा? लैक्टिक अम्ल। और कैसा होता है? खट्टा। तो क्या नापा जाएगा उससे? दूध। यहाँ से कर लेंगे याद। चलिए अब देखो एक हमारा है फायदोमीटर। फायदोमीटर से क्या नापते हैं? समुद्र की गहराई। तो इसको कैसे याद करेंगे? याद करेंगे ऐसे कि फेंक दो, ठीक है, कहाँ फेंक दो? सी में, फेंक दो सी में। तो फेंक दो मतलब क्या? फेंक दो सी में। तो इसको याद कर लीजिए, किसी को हमने आपने फेंक दिया, आपने किसी को फेंका, ठीक, कहाँ पर फेंक दिए उसको? सी में, मतलब समुद्र में फेंक दिए। तो फायदोमीटर से क्या हो जाएगा? समुद्र की गहराई नापा जाता है। याद कर लेंगे, फायदोमीटर से क्या होगा? समुद्र की गहराई नापा जाएगा।
आगे देखिए, अब देखिए यहाँ कंफ्यूजन होती है, एक हाइग्रोमीटर होता है, एक हाइग्रोमीटर होता है। एक जगह होता है ग्रो, अब देखिए, देखिए हम यहाँ से बता रहे हैं अंतर, एक जगह होता है ग्रो हाइग्रो, एक जगह होता है ड्रो, ठीक है, ड्रो। अब ड्रो मीन्स क्या होता है और ग्रो मीन्स क्या होता है। अब ग्रो को आप लोग क्या कर लिए, गरम। ग्रो मतलब क्या, ग र में गरम। और ड्रो मीन्स आप लोग याद रख लीजिए क्या, पानी, ठीक है, या डेंसिटी याद कर लीजिए, डेंसिटी या डी से आप लोग डी, डी, डी होगा ना, डेंसिटी याद कर लीजिए, ठीक है, डेंसिटी या पानी जो भी याद कर लीजिए। अब ग्रो मीन्स क्या होता है, गरम। ये डेंसिटी याद करेंगे तो आसानी से रहेगा, डेंसिटी याद कर लिए। ड्रो मीन्स क्या होता है, गरम। तो अब देखिए, अब देखिए यहाँ से ड्रो, ड्रो मीन्स क्या है, डा, और ड्रा से क्या हो जाएगा आपका डेंसिटी। तो जहाँ पर आपका घनत्व की बात की जाएगी, पानी की आपेक्षिक घनत्व की बात की जाएगी, तो किससे नापा जाएगा, हाइड्रोमीटर से। तो ड्रो डी से आप लोग याद कर लेंगे ना, डी से डेंसिटी और डेंसिटी मीन्स होता है घनत्व, तो जहाँ पर पानी की आपेक्षिक घनत्व की बात किया जाएगा वो हाइड्रोमीटर से। और ग्रो, ग्रो मीन्स क्या होता है, गर्म। अब ये बताइए कि ग्रो पानी को करोगे गर्म, पानी को करोगे गर्म तो उड़ेगा, उड़ेगा कहाँ जाएगा दोस्तों, आपका जाएगा वायुमंडल में, वायुमंडल में जाएगा, और वायुमंडल में जाएगा तो किसी रूप में दिखेगा ना। तो अब देखिए वायुमंडल में जाएगा तो वायुमंडल जा करके कुछ नमी कर देगा। तो पानी को किए क्या, ग्रो, ग्रो मीन्स क्या किए, ग्रो को क्या कर लीजिए आप लोग गर्म, ग्रो से क्या कर लेंगे, जहाँ ग्रो, ग्रो गर्म, ग्रो से क्या कर लेंगे गर्म, पानी को क्या किए गर्म, और कहाँ गया है वो वायुमंडल में गया। वायुमंडल में अगर जाएगा तो क्या बनेगा, वायुमंडल में नमी कर देगा। तो वायुमंडल के नमी मतलब वायुमंडल के जब आर्द्रा, आर्द्रता को नापते हैं तो किससे नाप, नापेंगे आपका हाइग्रोमीटर से, याद कर लेंगे। हाइग्रो, ग्रो से हो जाएगा गर्म, गर्म करेंगे किसको, पानी को, और पानी जाएगा वायुमंडल में तो वायुमंडल का आर्द्रता जाएगा, नमी जाएगा बढ़। वायुमंडल की जब नमी या आर्द्रता नापेंगे किससे, हाइग्रोमीटर से। और हाइड्रोमीटर ड्रो, ड्रो से क्या हमारा हो जाएगा डी, डी से हो जाएगा डेंसिटी, मतलब जब पानी का घनत्व नापेंगे तो किससे हो जाएगा, हाइड्रोमीटर से। क्लियर हो गया। अब देखो भैया एक तो हमारा पायरोमीटर, काफी लोगों को पता होगा इसको। पायरोमीटर से क्या नापते हैं, सूर्य का प्रकाश, सूर्य नहीं सॉरी दोस्तों, पायरोमीटर से आपका नापा जाता है कि सूर्य से दूरी, क्या नापते हैं दोस्तों, सूर्य से मतलब कोई हमारा लंबी बहुत बड़ी दूरी जो नापनी, नापनी होती है, सॉरी दोस्तों, पायरोमीटर से हम नापते हैं उच्च ताप, उच्च ताप क्या नापते हैं दोस्तों, उच्च ताप, क्या नापते हैं, उच्च ताप। और सबसे उच्च ताप किसका होता है आपका, सबसे उच्च ताप किसका होता है, सूर्य का। तो कोई भी हाईएस्ट टेम्परेचर नापना हो तो किससे नापेंगे, हमारा पायरोमीटर से। और सूर्य का ताप, तो क्या होगा? पायरो, पाई मीन्स हमने क्या किया? पाया। अब देखिए पायरो मीन्स क्या किया हमने, पाई मीन्स क्या किया? पाया। देखिए कैसे याद करेंगे इसको, पाई मीन्स पाया और रो मीन्स क्या होता है? रे। तो हमने कहा क्या पाया? रे पाया। क्या बहुत ज़्यादा कोई चीज़ गर्म रहेगा तो वहाँ से रे निकलती है ना, तो क्या होगा? रे पाया, मतलब पायरो मतलब रे कहाँ से निकलेगी? जो चीज़ बहुत ज़्यादा गर्म होगी। तो मान लीजिए अगर सूर्य का टेम्परेचर नापना हो तो किससे नापेंगे आप? पायरोमीटर से। क्लियर हो गया? तो पायरोमीटर से क्या नापेंगे आप लोग? उच्च ताप। क्लियर। लैक्टोमीटर जो हमारा खट्टा हो जाएगा बाद में चलकर, लैक्टिक अम्ल। फायदोमीटर फेंक दो समुद्र में। हाइग्रोमीटर ग्रो गर्म होने पर वायुमंडल में जाएगा तो आर्द्रता बढ़ाएगा। ड्रो क्या हो जाएगा? डेंसिटी बढ़ाएगा। पायरो क्या हो जाएगा? उच्च तापमान से नापेंगे। ठीक है, मतलब पायरो मीन्स कहाँ हमारा क्या वहां से निकलता है? पाई पाते हैं हम क्या, रो, रो मीन्स क्या होता है? किरणें। रो को रे कर लीजिए, रे आपका निकलता है ना, कोई चीज़ गर्म कर देंगे तो रे निकलेगा, तो वहां से किरणें निकलने लगती हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे देखिए 25 नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, सौरमंडल का अत्यधिक तीव्र चमकीला ग्रह कौन सा है भैया? कौन सा ग्रह है? शुक्र, शनि, बुध, प्लूटो। तो 25 नंबर का अगर हम ऑप्शन देखेंगे तो कौन सा सही हो जाएगा? शुक्र। सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह है। चलिए इन लोगों के बारे में और जानकारी लेते हैं, पढ़ते हैं। देखिए ये हमारा एक फिगर आपको दिया होगा, ये हमारा देखिए है सूर्य, क्या है ये सूर्य दिख रहा है। उसके बाद देखिए हमारा क्या है? बुध है। तो सूर्य से सबसे नज़दीक वाले पहले वाले पंक्ति में थोड़ी देखिए, थोड़ा सा हम जूम करते हैं इसको, एडजस्ट करिएगा थोड़ा सा, तो हम इसको करते हैं थोड़ा सा जूम। ये दोस्तों हो गया आपका जूम, ठीक है। अब देखिए, देखिएगा ध्यान से, ये देखिए आपका हो गया सूर्य। तो सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है? बुध है, ठीक है। फिर उसके बाद कौन सा ग्रह है? देखिए शुक्र, जिसको कहते हैं वीनस। उसके बाद कौन सा ग्रह है आपका? देखिए उसके बाद है पृथ्वी, उसके बाद है मंगल। देखिए यह दूरी दी, यहाँ दिया है कि सूर्य कितने दिन में जो है, देखिए सूर्य से और पृथ्वी के बीच की सब दूरी दिया है, कितना कितना दूरी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ देखिए क्या दिया है, जुपिटर। यहाँ देखिए ये हो गया मंगल हो गया, और मंगल और बृहस्पति के बीच में क्या रहते हैं हमारे? देखिए क्षुद्र ग्रह लिखे हैं यहाँ पर, क्षुद्र ग्रह रहते हैं, रहते हैं। उसके बाद आ जाएगा जुपिटर, उसके बाद आ जाएगा हमारा सैटर्न, उसके बाद यूरेनस, और लास्ट में हमारा क्या आ जाता है? नेपच्यून। बेचारा कहीं घूम रहा होगा, इधर है, इधर देखिए नीचे इधर इधर है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारा नेपच्यून। याद समझ में आया? तो कैसे याद करेंगे? अगर देखिए आप लोग अंग्रेजी में याद करेंगे तो म वे यम वी ई M M V E M मवेम, ठीक है। इसके बाद जे एस यू एन याद कर लेंगे, क्या, मवेम जेसन, ठीक है, इंग्लिश में, और नहीं तो हिंदी में तो आप लोग याद कर लें क्या, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, इसके बाद शनि, यूरेनस, नेपच्यून याद हो जाएगा। तो अब थोड़ा इनके बारे में देखते हैं। तो आपको पता होगा ना सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, मरकरी है, सबसे दूर हमारा इधर बेचारा बैठा है, सबसे दूर है। चलिए थोड़ा इनके बारे में और जानकारी लेते हैं। देखिए नीचे देखिएगा, दूरी देखिए दिया यहाँ, यहाँ दूरी जो लिखा था शॉर्टकट में लिखा था, क्या दिया था, एक मिलियन बराबर दस लाख, ठीक है, मतलब ये मिलियन हमारा डिस्टेंस दिया था, कितना कितना दूरी है। चलिए तो अब देखिए हमारा क्या है, यहाँ पर देखिए कि ये देखिए लिखा है बुध, बुध के सूर्य के परिक्रमा, एक परिक्रमा करने में कितना समय लगाता है, अट्ठासी दिन लिखा होगा, देखिए दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो और जूम करते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा ये, ठीक है, ये दिखा आपको। अब देखिए ये देखिए लिखा है यहाँ, देखिए बुध, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये देखिए दिया है आंतरिक ग्रह सूर्य के बहु नदी के चट्टानों से बने हैं। मतलब अगर ये चारों ग्रह की बात किया जाएगा तो ये ग्रह क्या, क्या कहलाते हैं, आंतरिक ग्रह। क्यों? क्योंकि ये सूर्य के बहु नज़दीक हैं और ये ग्रह हमारे चट्टानों से मिलकर बने हैं। अब देखिए इनका आप ये जो देख लेते हैं अपने अक्ष पर कितना घूमते हैं और कितना दिन लगाते हैं, पूरा आप देख सकते हैं, इनके बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। देखिए मंगल, मंगल पर चंद्रमा की संख्या कितनी है, दो है, अपने अक्ष पर घूर्णन एक दिन लगाता है। पृथ्वी पर चंद्रमा एक है, ये अपने अक्ष पर एक दिन लगाता है घूमने में, तो ये आप देख सकते हैं। आगे अब देखिए इधर, इधर हम लोग देखते हैं। अब देखिए ये, ये हमारे बच्चे हैं बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून। ये सूर्य से बहुत दूर हैं तथा आकार के आ, तथा बहुत आकार, बहुत बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल, तरल पदार्थों से मिलकर बने हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, इनको बाह्य ग्रह कहा जाता है, मतलब उसको इंटरनल और इनको एक्सटर्नल ग्रह कह, कह, कहलाते हैं। अब देखिए ये दिया है, इनके बारे में आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, पढ़ लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो हमारा पूरा क्लियर हो गया होगा आपको। देखिए आपका, चलिए ये पूरा आ गया, आप समझ गए कि सूर्य के पास में कौन ग्रह है, दूर कौन ग्रह है, ये पूरा समझ लिए। चलिए तो दोस्तों आगे देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, पांच क्वेश्चन का हमने डिस्कशन किया। तो आपको वीडियो कैसी लगी, अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, इसको दोस्तों के पास शेयर करें ताकि वो लोग भी ऐसी जानकारी, इंटरेस्टिंग जानकारी ले सकें। और दोस्तों अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और टिप्स ट्रिक्स याद करने की मैं लेकर आता रहूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।